मुझे विश्वास नहीं हो रहा था बीवी की गौर्णमेंट जॉब लगते ही वो इतना बदल जाएगी सुनो एक खुश कपरी है मैंने ना PCS का एक्जाम क्लेर कर लिया क्या? सच में? हाँ हाँ सच में मेरी सोल भी रेंक आई है अब मैं बड़ी सरकारी अदिकारी बनूंगी ये तो बहुत खुशी की बात है अब हमारे सारे सपने पूरे होंगे रुको तुम यहाँ तुम तो घर पे थे ना? हाँ मैं यहाँ क्यों? देखके हैरानी ओर रही है मुझे हैरानी किस बाब की? हम तो यहाँ मीटिंग के लिए आये थे मीटिंग? वो भी इस होटल में वो भी सिर्फ तुम दोनो मुझे बेवकूप समझाई क्या? ये कोन है? ये मेरे पती है हाँ मैं इसका पती हूँ और तुझे गोवर्मेंट जोब क्या मिल गई? तुने अपना रंग दिखाना चालू कर दिया एक दिन गलती से तेरे फोन में मैंने तेरे बॉइफ्रेंड के सारे मेसिज पढ़ लिये थे जो तु गंदी गंदी बाते करी थे ना अपने बॉइफ्रेंड के साथ वो देखके मैं शोख हो गया था मुझे विश्वास नहीं हो रहा था मेरी बीवी की गोवर्मेंट जोब लगते ही वो इतना बदल जाएगी अई बसकर तेरा ना बहुत हो गया तू अपने आपको देख तू किस पोस्ट पे हो और मैं किस पोस्ट पे हूँ मैं एक एज़ब हूँ और तू एक चप्रासी है समझा जब तू साधी करके आई थी ना तब तू कुछ भी नहीं थी और तूने जब मुझे बोला थाना कि तुझे गौर्णमेंट जोब की तियारी करनी है तब मैंने तुझे पढ़ाया लिखाया तेरे पढ़ाय में कोई कमी नहीं आने दी तेरे उपर पूरा खर्टा किया और तेरे सपनों को साकार करने में पूरा साथ दिया मैंने SDM बनते ही तूने मुझे धोका दे दिया किसी और के साथ संबंद बनाने लगी हाँ, मैं रखोंगी किसी और के साथ नाजायद संबंद मैं उची पोस्ट पे हूँ और तू एक चप्रासी है समझा, और मैंने चाहती कि मुझे कोई बोले कि तेरा पती एक चप्रासी है अब अगर जादा बोला न तूने, तो दहेच का केस लगा के ना अंदर करवा दूँगी और सुन, मुझे ना तेरे से तलाक चाहिए क्या तलाक, अरे घर में हमारे दो बच्चे हैं, कैसी बाते कर रही हो तुम बच्चों के टेंशन मत ले तू, बच्चों को मैं अपने पास रखूंगी और क्या कहाता तूने के तूने मुझे पे खर्चा किया है न, येले पैसे, कम पड़े न, और दे दूँगी तेरे को और लेकिन मुझे तलाक चाहिए तो चाहिए बस और सुन, अब अगर तूने मेरे किसी भी मामले में टांग अड़ाई न, तो तुझे तो जेल भेजूँगी भेजूँगी और सारे जूटे केस लगाके न, तेरे पूरे परिवार को भी अंदर करवा दूँगी और हाँ, मैं जा रही हूँ इसके साथ, और दुबारा न, मेरे किसी मामले में दखल मत दे दियो, समझा?